प्यारे विद्यार्थियों, आज मैं आपको उड़ान चरण दो के अंतर्गत भूगोल के चार कार्यपत्रक करवाऊंगा। ये चार कार्यपत्रक उड़ान चरण दो की जो कार्य पुस्तिका है उसको कवर करेंगे। प्यारे विद्यार्थियों, आपको मैं सबसे सही सटीक एवं सबसे उचित हल आपको प्रदान करूंगा। यह हल आपको अन्यत्र कहीं नहीं मिलेगा। अतः सही सटीक एवं उचित हल देखने के लिए मेरे चैनल Navjal Education Silarpur पर जाएं, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें तथा कमेंट करें। विषय भूगोल कार्यपत्रक एक। प्रश्न एक, संसाधन क्या होते हैं? हमारे पर्यावरण में उपलब्ध हर वस्तु संसाधन कहलाती है। प्रश्न नंबर दो, प्राकृतिक संसाधन और मानव निर्मित संसाधन एक दूसरे से भिन्न हैं। प्राकृतिक संसाधन प्रकृति से प्राप्त होते हैं, जबकि मानव निर्मित संसाधन मानव द्वारा निर्मित होते हैं। प्रश्न नंबर तीन, निम्नलिखित संसाधनों को प्राकृतिक संसाधन और मानव निर्मित संसाधनों में बांटना है। जल है, ये एक प्राकृतिक संसाधन का घटक है। विद्यालय मानव निर्मित संसाधन का घटक है। वायु प्राकृतिक संसाधन का घटक है। नमक प्राकृतिक संसाधन का घटक है। मृदा प्राकृतिक संसाधन का घटक है। पार्क मानव निर्मित संसाधन का घटक है। सड़क मानव निर्मित संसाधन का घटक है। जल विद्युत मानव निर्मित संसाधन का घटक है। प्रश्न चार, क्या हमें संसाधनों को बचाना चाहिए? यदि हाँ तो उन उपायों की सूची बनाइए जिनसे संसाधनों का सतत पोषणीय विकास संभव हो सकता है। हाँ, हमें संसाधनों को बचाना चाहिए, कम उपयोग करना चाहिए, पुनःचक्रण करना चाहिए और पुनः उपयोग करना चाहिए।
प्रश्न नंबर पाँच, अपने घर विद्यालय में उपयोग किए जाने वाले संसाधनों को पहचानो और उनकी उपयोगिता लिखो। घर में नाश्ता, जल और विद्युत संसाधनों का प्रयोग किया जाता है। विद्यालय में पुस्तक और रिक्शा का उपयोग किया जाता है। नाश्ता है, इसके बिना हम नहीं रह सकते। जल है, इसके बिना भी हम नहीं रह सकते। विद्युत है, ये हमारे दैनिक जो काम है उनको पूरा करने में मदद करती है। विद्यालय में पुस्तकें पढ़ते हैं, हम पुस्तकों के बिना नहीं रह सकते। रिक्शा है, रिक्शा आने जाने के लिए विद्यालय में प्रयोग किया जाता है तो इसका भी बड़ा महत्व है। किसी एक खनिज का नाम लिखिए जो हमारे भोजन का मुख्य अंग है। आयरन है खनिज, ये हमारे भोजन का मुख्य अंग है। प्रश्न नंबर सात, मनुष्य स्वयं एक बहुमूल्य संसाधन है, ये कथन सही है। कार्य पत्रक दो, सभी क्षेत्रों को बनाए रखने के लिए प्राकृतिक संसाधनों जैसे जल, मृदा, वन इत्यादि का विवेकपूर्ण उपयोग के संबंध में तर्कपूर्ण ढंग से प्रस्तुत करते हैं। ये दो चित्र दिए गए हैं, एक चित्र और दो चित्र। प्रश्न नंबर एक, चित्र को देखकर बताइए कि इनमें से कौन सी प्राकृतिक और मानवीय संसाधन है। घर, हल, ट्रैक्टर, झोपड़ी, सड़क मानव निर्मित संसाधन है। पेड़, फसल, पशु प्राकृतिक संसाधन है। प्रश्न नंबर दो, चित्र एक व दो में कौन सी क्रिया प्रमुख मानवीय क्रिया है? खेती करना मानवीय क्रिया है। प्रश्न नंबर तीन, खेतों से फसल उत्पन्न करना कृषि कहलाता है। प्रश्न नंबर चार, भारत के ग्रामीण क्षेत्र में उद्योग प्रमुख आर्थिक क्रिया है, ये कथन गलत है। प्रश्न नंबर पाँच, नीचे दिए गए तीन और चार चित्र में परिवहन के संसाधनों को पहचान कर इनके नीचे नाम लिखने हैं।
ये कार हैं, ये बस है परिवहन के संसाधन। ये संयुक्त रूप से कार और बस दिखाई गई हैं। ये साइकिल है, परिवहन का साधन है। प्रश्न नंबर छः, चित्र तीन व चार में किस प्रकार की बस्ती है? संकेत ग्रामीण अथवा नगरीय बस्ती। चित्र तीन और चार में नगरीय बस्ती का वर्णन किया गया है। चित्र एक, दो, तीन, चार को देखते हुए इनका तुलनात्मक अध्ययन करते हुए पहचाने कि प्राकृतिक संसाधनों का दोहन कैसे हुआ है। चित्र एक, दो में ग्रामीण, एक, दो, तीन, चार में ग्रामीण बस्ती के जीवन के बारे में बताया गया है, जबकि चित्र तीन व चार में नगरीय जीवन के बारे में बताया गया है। क्या आप संसाधनों के विवेकपूर्ण उपयोग हेतु उपायों की सूची बना सकते हैं? हमें कम उपयोग करना चाहिए, पुनः चक्रण करना चाहिए और पुनः उपयोग करना चाहिए। कार्यपत्रक तीन। यह किस फसल का चित्र है? इसका उपयोग किस उद्योग में किया जाता है? ये कपास फसल का चित्र है और इसका वस्त्र उद्योग में प्रयोग किया जाता है। अब देखिए, चावल खाद्य फसल है, कपास नकदी फसल है, गेहूँ खाद्य फसल है, चाय पेय फसल है, बाजरा खाद्य फसल है, पटसन नकदी फसल है, कॉफ़ी पेय फसल है, मक्का खाद्य फसल है। प्रश्न तीन में, प्रश्न चार में उचित मिलान करना है। चाय है, ये एक पेय फसल है। कॉफ़ी है, ये सबसे ज़्यादा ब्राज़ील में होती है। पटसन है, ये सुनहरा रेशा है। कपास है, ये काली मिट्टी में होता है। गेहूँ है, ये शीत ऋतु की फसल है।
चावल है उष्णकटिबंधीय फसल है। ये इनका उचित मिलान हो गया। प्रश्न पाँच, कृषि हमारे लिए क्या महत्व है? कृषि का कोई पाँच वाक्य अंकित करें। कृषि से खाद्यान्न उपलब्ध होते हैं। अनेक उद्योगों के लिए कच्चा माल कृषि से उपलब्ध होता है। कृषि राष्ट्रीय आय का एक प्रधान स्रोत है। कृषि उत्पाद हमारी विशाल आबादी के लिए खाद्य आपूर्ति का प्रयोग करते हैं। यह देश के आर्थिक विकास का मूल आधार है। क्या है मूल आधार? कृषि। ये दो चित्र दिखाए गए हैं। इन चित्र में भौतिक कारक कौन से हैं और मानवीय कारक कौन से हैं, उनके बारे में बताना है। सूर्य का प्रकाश, वर्षा, तापमान, मृदा और ढाल भौतिक कारक है। फ़सल, बीज, मशीनरी, जुताई और बुआई मानवीय कारक हैं। इस चित्र में बाजरे की कृषि को दिखाया गया है। इसमें गेहूँ का सस्य कर्तन दिखाया गया है। इसमें चावल की इसमें चावल की कृषि के बारे में बताया गया है। इसमें केले की रोपण कृषि के बारे में बताया गया है। इसमें गन्ने की रोपण कृषि के बारे में बताया गया है। इसमें काफ़ी की कृषि के बारे में बताया गया है। ये कार्यपत्रक चार है। कार्यपत्रक चार में विभिन्न देशों, भारत राज्यों की जनसंख्या के बारे में एक दंड आरेख दिया गया है। उसके हिसाब से हमें प्रश्नों के उत्तर छांटने। अब देखिए, विश्व के मानचित्र पर आप किस महाद्वीप में सर्वाधिक जनसंख्या को देख पा रहे हैं? तो इस चित्र में देखिए, ये सर्वाधिक जनसंख्या अफ्रीका महाद्वीप में हम देख पा रहे हैं।
इसमें हमें भौगोलिक कारक और मानवीय कारक छांटने हैं। ये यहाँ दिए गए हैं। इनमें से स्थलाकृति, जलवायु, जल, खनिज ये भौगोलिक कारक हैं। मानवीय कारक में औद्योगिक क्षेत्र, धार्मिक केंद्र, सांस्कृतिक महत्ता, मृदा, आवास, शिक्षा, स्वास्थ्य सुविधाएँ ये मानवीय कारक हैं। दंड आरेख में सर्वाधिक जनसंख्या वाले जो देश हैं उनके बारे में बताना है। चीन, भारत, इंडोनेशिया, रूस, जापान। ये प्रश्न चार है कार्यपत्रक चार का। इस चित्र के द्वारा तीव्र जनसंख्या को दिखाया गया है। इसमें स्थिर जनसंख्या के बारे में बताया गया है। इसमें जनसंख्या के कम होने के बारे में बताया गया है। प्रश्न पाँच, प्राकृतिक संसाधन एक राष्ट्र के सबसे बड़े संसाधन होते हैं। सीढ़ीदार खेती ढलो क्षेत्रों में की जाती है। विश्व की सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश भारत है, ये सत्य है। प्रश्न नंबर आठ, भारत में जनसंख्या का औसत घनत्व तीन सौ बत्तीस प्रति व्यक्ति है। प्रश्न नंबर दो, निम्नलिखित में से सर्वाधिक जनसंख्या किस क्षेत्र में मिलती है? गंगा के मैदान में मिलती है भारत में सर्वाधिक जनसंख्या।